तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इसहाक है और मैं कोरबा छत्तीसगढ़ से हूँ। आज हमारी क्लास थी देव सर के साथ और हमारी क्लास आज चार्जिंग सेक्शन की थी। और हमने आज ये चीज़ नहीं सीखा कि एक कैपेसिटर को बदल करके कैसे चार्जिंग के एरर को ठीक किया जाए, नहीं हमने ये सीखा कि किस तरीके से एक पत्ते को चेंज करके चार्जिंग के एरर को ठीक किया जाए या जंपर मार के ठीक किया जाए। नहीं, हमने ये सीखा है कि किस तरीके से अगर हम पावर आईसी को उठाते हैं तो हम उस जगह पे किस तरीके से जीआर को ले सकते हैं जो कि सीपीयू से आ रहे हैं, कौन सी चीज़ें जो है हमारी charging ic से आ रही है, कौन सी हमारी सेकंड लेयर से आ रही है। इन सारी चीज़ों का नॉलेज आज हमें देव सर ने दिया है। और जिस तरीके का नॉलेज आज हमें मिला है उसे मैं ये नहीं कहूँगा कि ये चिप लेवल का है, मैं यही कहूँगा कि ये चिप लेवल से भी कुछ अलग एडवांस होता है जो कि मुझे नहीं पता, ठीक है, मुझे नहीं पता, लेकिन ये उससे भी अगला लेवल का है। क्योंकि चिप लेवल पे वही होता है दोस्तों कि आप आईसी को उतारिए, आईसी को रिवॉल्व करिए, लगाइए या फिर आईसी को चेंज कर दीजिए। हमें पूरे पैड्स की जानकारी दी गई है कि किस तरीके से जब हम चार्जिंग पे लगाएंगे और कौन कौन से एरर आएंगे तो कौन कौन से पैड लाइन पे हमें दिक्कत आएंगी और कौन कौन से जगहों पे हमें ट्रेस करना शुरू करना चाहिए। हमने बीक्यू लाइन से बीक्यू आईसी को पूरी तरीके से पढ़ा, बॉल आईसी को पूरी तरीके से पढ़ा। अब चाहे हमारी चार्जिंग की एरर सीपीयू से आ जाए या हमारी पीएमआई से आ जाए या किसी भी आईसी से आ जाए, हम उसे पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। और इतना कॉन्फिडेंस आ गया है कि बस हम दो रजिस्टर्स को, दो कॉइल्स को देख करके और दो कैपेसिटर्स को देख करके ये बता सकते हैं कि हमारे पूरे सर्किट में क्या चीज़ गड़बड़ी है। अगर हमें ये चीज़ नॉलेज है तो सोचिए कि हमारे टीचर को किस तरीके का नॉलेज होगा। हमने ये चीज़ अभी अभी ही फ़िलहाल प्रैक्टिस किया है, अभी हमने इसका लाइव प्रैक्टिस किया है और बस सिर्फ ये कुछ घंटों का ही रिजल्ट है दोस्तों। जब हम इसे पूरी तरीके से बैठ करके अपने खुद के एक्सपीरियंस से जब आगे लेकर के अपने लेवल को जाएंगे तो सोचिए हम किस लेवल पे होंगे, क्या हम अपने टीचर्स से आगे होंगे या अपने टीचर्स के साथ होंगे, ये तो अब वक्त ही बताएगा। और मैं इतना गारंटी के साथ कहता हूँ कि अगर एशिया टेलीकॉम में अगर कोई चीज़ मुमकिन है तो वो है सिर्फ नॉलेज, और अगर नॉलेज है तो दुनिया है, और दुनिया है तो हम हैं दोस्तों। तो प्लीज़ एशिया टेलीकॉम को ज्वाइन करिए और अपने नॉलेज को बढ़ाइए, अपनी दुनिया को बढ़ाइए। Thank you Dev sir, thank you M D sir, thank you Asia Telecom.
Hello दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है मेरा नाम मोहम्मद सुल्तान है और मैं एशिया टेलीकॉम में आया था ट्रेनिंग लेने के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बेस्ट से बेस्ट ट्रेनिंग मुझे मिला है यहाँ पे। आज हमने रिसर्च किया है charging ic के ऊपर। पूरा charging ic के जितने भी फॉल्ट आते हैं, charging error, temperature, high temperature, low, जितने भी एरर आते हैं चार्जिंग से रिलेटेड, वो सारे आज मतलब पूरी डिटेल में पढ़ा है, पूरी लाइनें ट्रेस की हैं, एक एक लाइन ट्रेस की है कि ये फॉल्ट आता कहाँ से है और ख़त्म कैसे होता। charging ic में एक एक चीज़ हमने एक एक लाइन उसकी पढ़ी है, कितने वोल्टेज कहाँ आने हैं, four point eight, five point, कितना वोल्टेज कहाँ चाहिए होता है, एक एक लाइन। हमने ये नहीं सीखा कि कैपेसिटर से जंपर मार दो या यहाँ से जंपर मार दो या कैपेसिटर हटा दो, ऐसा कुछ ना है, बल्कि एक एक लाइन हमने खुद से ट्रेस की है और एक एक फॉल्ट आता कैसे है और ख़त्म कैसे होता है, इसका सोल्यूशन क्या है, पूरा आज ट्रेस किया है हमने। ये नॉलेज पहले मुझे भी ना थी, मैंने भी ना देखा था ये। मैं तो मतलब देख के थोड़ा हैरत में पड़ गया था मैं कि इतना काम इसमें निकलता है, charging ic में इतनी लाइनें निकलती हैं, लेकिन जिस हिसाब से समझाया गया, जिस हिसाब से बताया गया, तो बहुत सरल तरीका था। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे से समझाया कि एक बात दिमाग में बैठ गई, एक एक वोल्टेज दिमाग में फिट हो गया, कहाँ वन पॉइंट एट चाहिए, कहाँ टू पॉइंट फाइव चाहिए, कहाँ पाँच वोल्ट चाहिएगा, सब एक एक चीज़ हमने ट्रेस की है। और इसी तरह के नॉलेजेबल वीडियो जो है एशिया टेलीकॉम पर आप देखते भी रहते हैं, और सिर्फ देखने से हर मसले का हल ना है मेरे भाई, तुम्हें इसके लिए थोड़ा थोड़ा ज्वाइन करना पड़ेगा। एशिया टेलीकॉम को ज्वाइन करोगे जब तुम बाल की खाल निकाल पाओगे। आज जिस तरह से आईसी के बाल की खाल निकाली गई है, तुम भी इंशाल्लाह उसी तरह आई बाल आईसी के बाल की खाल निकाल लोगे। लेकिन भाई उसके लिए तुम्हें ज्वाइन करना पड़ेगा, थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, अपने आप को मुतमईन करना पड़ेगा यहाँ आने के लिए, तसल्ली से, सुकून से, आराम से, बेफिक्र हो गया। दिमाग में डाउट चलता, पैसा फंस जाएगा, पैसा गलत जगह लग जाएगा, ऐसी कोई बात ना है। बेफिक्र हो के आओ, इंशाल्लाह तुम्हें उससे ज़्यादा नॉलेज मिलेगा और आगे के लिए आपको बहुत कामयाबी मिलेगी। ठीक है, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
मेरा नाम है सुनील शर्मा और मैं आज एशिया टेलीकॉम में हूँ। आज का हमारा टॉपिक था charging ic के बारे में। चार्जिंग सेक्शन कैसे बनते हैं, कहाँ से फॉल्ट आते हैं, कहाँ प्रॉब्लम आते हैं, कौन सा पॉइंट कैसे ट्रेस करा जाए, इसका क्लास था। देवरत्न सर के पास हमारा थ्योरी क्लास था और थ्योरी में थ्योरी क्लास हुआ आज सात घंटे का, और अभी प्रैक्टिकल चल रहा है। अभी साढ़े ग्यारह बारह बज रहे हैं, बारह बज रहे साढ़े ग्यारह आठ ग्यारह पैंतालीस हुए हैं। अभी तक हम इसी आईसी के ट्रेसिंग में लगे थे और ये ट्रे ये कैसे कैसे करते हैं, ये आईसी कौन सा आईसी कैसे फॉल्ट आता है। और देखिए ये, ये भी एक आईसी है, bq ic है, पच्चीस साठी एक है। ये भी कहाँ से फॉल्ट आता है, कौन सा लाइन कहाँ से फॉल्ट आता है, सीपीयू से कौन सा लाइन आता है, और चार्जिंग सेक्शन में नीचे <clears throat> B B S भी कहाँ से आता है, वीबैट कहाँ से आता है, ये सब ट्रेस करके आज हम जा रहे हैं अभी हॉस्टल में।
Thank you Asia Telecom, thank you Dev sir जुन जिस ज्ञान देने के लिए। Thank you Asia Telecom.
So hi guys, I am Himanshu Upadhyay. And जैसा कि आपको आप जानते होंगे कि आज हमारा दसवां दिन है और आज हमारा चार्जिंग का क्लासेस चल रही थी सुबह से। सुबह दस बजे से क्लास थी, अभी तकरीबन बारह बजने को है, पौने बारह बज रहा है, <clears throat> ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट हो चुका है। और हमें चार्जिंग के बारे में बताया कि डीपली कैसे कहाँ पे क्या सप्लाई जाती है, कौन सी कहाँ जाती है, we bat की लाइन कहाँ से कहाँ तक जाती है, माइनस की लाइन कहाँ जाती है, I D, thermal, सारी चीज़ें, कौन से पैड कहाँ जाती है, आई सी के पैड पैड की ट्रेसिंग कैसे करते हैं, कौन सी आई सी किस में क्या लगती है, कौन सा नंबर लगता है, ये सारी चीज़ें हमें बहुत डीपली बताया गया है, कैसे ट्रेस करना है, बहुत एकदम डीपली। जो इस समय जो सबसे ज़्यादा एरर का प्रॉब्लम आता है, सबसे ज़्यादा चार्जिंग में क्या प्रॉब्लम आती है, एक तो स्लो चार्जिंग की प्रॉब्लम आती है, चार्जिंग एरर की प्रॉब्लम आती है, fake charging की प्रॉब्लम आती है, ये सारी चीज़ें भाई यही आती है मार्केट में। fake charging हो गई, स्लो चार्जिंग हो गई, चार्जर एरर आ गया, आप क्या करोगे, यूट्यूब उठाए, मॉडल डाले, वीवो वाई ग्यारह चार्जिंग एरर, बस देख लिया, अगर उसने तुक्का लग गया तो ठीक है, नहीं कस्टमर को वापस किए। एक एक लाइन कैसे कहाँ जाती है, कैसे ट्रेस करना है, क्या करना है, सारी चीज़ें हमें बहुत डीपली बताए गए हैं हमारे एम डी सर, हमारे देव सर थ्योरी में एकदम। आज तो देव सर ने साढ़े पाँच घंटे साढ़े पाँच घंटे की क्लास ली भाई। दस बजे आए थे, नाश्ता भी नहीं किए थे, चार बजे हमने खाना खाया है, आज चार बजे खाना खाया है, दस बजे के आए हुए। तो आज देव सर ने भी बहुत जम के मेहनत की, एकदम बहुत डीपली एक एक आई सी को, एक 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 सर्किट को एकदम बहुत बिंदास तरीके से बताया चार बजे तक। उसके बाद हमने आधे घंटे में खाना वाना खा के फ्रेश हुए, उसके बाद हमारा प्रैक्टिकल स्टार्ट हो गया। प्रैक्टिकल ने भी सर अभी तक कंटिन्यू मेहनत किया, अभी जस्ट हमारा खाना अब होगा। तो अभी तक सर एकदम बच्चों जैसे सिखा रहे थे, यहाँ पे बिठा के सिखा रहे थे, सबको बोर्ड दिया, चालू बोर्ड दिया कि इसको ऐसे चेक करो, इतना वोल्टेज आएगा यहाँ, इस ये इस वोल्टेज में यहाँ पे इतना वोल्ट आएगा, यहाँ पे इतना वोल्ट आएगा, इस सर्किट में इतना, ग्राउंड कहाँ पे है और इनपुट लाइन कहाँ पे है, सी पी यू से कितना वोल्टेज आता है, मैं वी बैट से कितना वोल्टेज, सारी चीज़ें बहुत डीपली बताया है सर ने, बहुत अच्छे से बताया है। आप कोई भी चार्जिंग एरर हो, फेक चार्ज fake charging हो या स्लो चार्जिंग हो, कुछ भी हो, एकदम आसानी से यार, एकदम बहुत आसानी से सॉर्ट आउट कर देंगे हम। बहुत अच्छे से बताया गया है, हमें बिंदास तरीके से बताया गया है। बस बारह बजने को है, अब बस जाने की तैयारी है हॉस्टल, तकरीबन बारह तो बज ही जाएगा जाते यहाँ से निकलते हुए। तो बस दोस्तों मैं यही बोलना चाहूँगा आपसे, एक बार आइए प्लीज़, आके देखिए यहाँ पे यार, बड़ी मेहनत करते हैं भाई। और हम लोग देख ही रहे हो बारह बज गए यार, क्या है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। आप लोग ये मत सोचिए कि चौदह पंद्रह घंटे साले क्या पढ़ाते हैं, स्कूल में तो चार पाँच घंटे में बड़ी मुश्किल से बैठते थे, क्या पता नहीं चलता है यार। आप घड़ी जैसे बैठोगे यहाँ पे, प्रैक्टिकल हो गया या थ्योरी होगा, आप बैठोगे जैसे क्लासेस खत्म होगी, देखोगे टाइम तो बोलोगे अरे चार बज गया, बाप रे तेली चार बज गया, तो ऐसा आपको आश्चर्य होगा। ऐसा आपको टाइम नहीं काटना है, यहाँ पर टाइम नहीं देखना पड़ेगा बार बार कि टाइम देख रहे हो या ऐसा कुछ कुछ भी नहीं भाई, एकदम बहुत आसानी, क्योंकि आपका जो पूरा फोकस है इस तरीके से यहाँ पे समझाया जाता है यार कि पूरा मन आपका यहाँ ही लगा रहेगा, इस मदरबोर्ड में ही आपका मन लगा रहेगा, इसमें इसको ट्रेस करते ही रहोगे आप, टाइम का पता नहीं चलेगा, बोरिंग महसूस नहीं होगा, बोरियत महसूस ही नहीं होगी। तो यहाँ पे जो वादा करते हैं ना कि भाई सात बजे से रात को बारह बजे तक। सच है भाई, सीरियस बता रहा हूँ, अभी मैं सीरियस बता रहा हूँ। रात को सात, सुबह सात बजे से रात को बारह बजे से आपको बहुत ज़बरदस्त ट्रेनिंग कराई जाएगी भाई। तो उसी हिसाब से आप सोच के ही आएगा। हाँ, ये मत सोचना कि आपको बोर हो गए या कुछ भी है, खाना पीना एकदम सब कुछ टाइम पे ही है, पर खाना को तो अवॉइड ही करो भाई। ऐसा नहीं है यहाँ सीखने आओ तो सीखने के पर्पज से आओ, खाने के हिसाब से मत आओ कि मस्त आओगे डल्ला का गद्दा मिलेगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। नॉर्मल ज़िंदगी है, सारा फोकस जो यहाँ पे स्किल पे बताया जाता है, बहुत तरीके से बताया जाता है। सारा फोकस इन लोग से खाने में यूज करते हैं, खाने पीने में नहीं। खाना पीना तो बढ़िया मिलता ही है, ऐसा नहीं है कि कुछ भी है। तो सोने खाने में मत रहो। अब हम जाएंगे क्या ही सोएंगे भाई, तीन बजे चार अभी जाएंगे, एक दो बजे तक हम प्रैक्टिकल बनाएंगे, एक दो घंटे सोएंगे, फिर सुबह से आना है <clears throat> ऐसा करके। तो बढ़िया काम, मेहनत होती है, ऐसा नहीं है कि मेहनत नहीं, सब कर रहे हैं, हम नहीं बीस बच्चे यहाँ पे कर रहे हैं भाई, मैं अकेला इकलौता तो हूँ नहीं। तो ठीक है, thank you so much Asia Telecom, जिन्होंने मुझे इस काबिल बनाया और मैं यहाँ पे आया, ये सबसे बड़ी बात है। मैं यहाँ अगर नहीं आया होता तो शायद ये नहीं हो पाता, और मैं मेरे को पछतावा हो रहा होता कि यार इतनी फीस लगने के बावजूद यहाँ वहाँ चले गए, DELHI चला गया, कानपुर चला गया, तो मैं पछतावे से बच गया। मेरे पता नहीं क्या किस्मत थी जो यहाँ पे खींच लाई। सीरियस में यार, ये दिल से बोल रहा हूँ मैं, किसी को बोलने में नहीं बोल रहा हूँ।
नाम अरविंद अहरवार है। आज देव सर के साथ मेरी क्लास थी। देव सर से आज मेरी पूरी थ्योरिकल क्लास चली, मेरे पाँच से छः घंटे करीबन चली। उनने पूरा डिटेल दिए, बी क्यू आई सी कैसे काम करती, कैसे लाइनिंग वर्क करती, कब कौन सा बूट सीक्वेंस बनता है, किसके बाद क्या बनेगा, फिर किसके बाद स्टेप बाय स्टेप मेरे को पूरा थ्योरिकल में पढ़ाया गया। फिर उसमें आके फिर एम डी सर के साथ हमने प्रैक्टिकल किए। प्रैक्टिकल करने के बाद जाने हमने कि क्या क्या वर्क कौन कौन से पिन से करता है, जैसे कि बी बस की लाइन आना, फिर उसका आउटपुट निकलना, फिर उसमें स्विचिंग कब करना है, फिर एस एल के की line, D S D A की लाइन कब आती है, I N T की वन पॉइंट एट कब आता है, सी पी यू कैसा करेगा, फिर उसमें आउटपुट कितना मिलेगा, फिर बैटरी लगने के बाद मिलेगा कि नहीं, कई सेट में बैटरी के बिना नहीं मिलता। ऐसा सारी सर्किट को पूरा पूरा डिटेल ही डीपली में समझे जाने। फिर उसका एट एक बूट कैपेसिटर होता है जिसमें चार वोल्ट भी आता है, फिर प्लस उसको रिवर्स करने पर आठ वोल्ट भी मिलता है। तो इसका मतलब हमारे बी क्यू आई सी काम कर रही है, इतना भी जाना, फिर उसके डीपली भी, भी जाना। फिर हमारा सिस्टम होने के बाद सी ई की लाइन भी जो होती है उसमें एक रजिस्टर भी लगा होता है, ये कई लोगों को नहीं पता वो रजिस्टर क्या काम करता है, कितना वैल्यू को होता है, वो सारी चीज़ें हमने पूरा ट्रेस की, एक के बाद एक पूरी लाइनों को जाना। Thank you Dev sir, ये हमको नॉलेज देने के लिए। Thank you M D sir, thank you telecom, Asia Telecom, धन्यवाद।
अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शेख शहजाद है, मैं गुजरात से आया हूँ। आज हमारा टॉपिक था बी क्यू आई सी का, और ज़्यादातर जो <clears throat> charging का जो प्रॉब्लम आता है उस टॉपिक पे आज सब्जेक्ट था। तो आज हमारा थियरी तकरीबन चार से साढ़े चार घंटा थियरी था।
और नहीं छः छः के आसपास, साढ़े छः के आसपास थियरी था। तो थियरी में हमको बहुत अच्छी तरीके से समझाया कि कौन सी ट्रैक कैसे ट्रैकिंग करना है, कैसे चेक करना है, यहाँ पे जो <clears throat> short आती है ओपन हो जाता है, उस ट्रैक को कैसे चेक किया जाता है और उसको कैसे बाईपास किया जाता है। तो हमको ये सब कुछ थियरी में बताया गया। उसके बाद हमको प्रैक्टिकल भी बताया। प्रैक्टिकल हमको <clears throat> motherboard दिया गया और मदरबोर्ड से हमको उस सब लाइनों को ट्रैक करवाया और हमको बहुत बेहतरीन तरीके से समझाया गया। और जैसे <clears throat> charging में जो प्रॉब्लम आती है, जैसे ऑफ फ़ोन में चार्ज होता है, ऑन फ़ोन में चार्ज नहीं होता है, और <clears throat> power charging error का सिंबल आता है और हीट, ऐसे अलग अलग प्रॉब्लम जो होती है चार्जिंग के <clears throat> के साथ जुड़े हुए, उसको हमको कैसे ठीक करना है, किस तरीके से उसको चेक करना है और कहाँ से उसको फॉल्ट पकड़ना है, हमको वो ट्रिक से बताया गया है। तो आज का हमारा यही टॉपिक था बी क्यू आई सी पे। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि आप ये आ, <clears throat> कोई इंस्टीट्यूट चॉइस करने में सोच रहे हो कि मैं यहाँ जाऊँ वहाँ जाऊँ, तुम परेशान हो कि कौन सा बेहतर है, क्या है क्या नहीं। मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि मैं फ्रेशर हूँ, मुझे यहाँ पे आके मुझे इतना कुछ समझ कर, मुझे जो समझाया गया पढ़ाया गया वो मुझे समझ कर मैं आपको बता रहा हूँ। तो फिर आप सोच सकते हो कि यहाँ पे कितना बढ़िया इस नॉलेज मिलता है और हाई लेवल का नॉलेज मिलता है। तो आ जाए आप इस नंबर दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट करें, जो भी है आप बातचीत करें और आप एशिया टेलीकॉम ज्वाइन करें। Thank you Dev sir, thank you Asia Telecom.
Hello दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद ज़ियाउल है। तो आज फिर से हम आपके साथ हाजिर हो गए। आज हमारा क्लास अभी ख़त्म हुआ और आज हमें चार्जिंग सेक्शन के बारे में पूरी जानकारी दी गई। तो जैसा कि देख सकते हैं आप, पूरा ये इस बी क्यू आई सी में जितने भी चौबीस लाइन हैं सबको पहले हमें थ्योरी में पूरा पढ़ाया गया कि कौन से लाइन का क्या काम है, किस तरीके से किस लाइन से क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है। तो पहले सब छः घंटे तो हमें इस लाइन के बारे में पूरी जानकारी दी गई। ये आई सी हो गई, बॉल आई सी हो गई, मतलब चार्जिंग से रिलेटेड जितनी भी आई सी होती है सारी आई सी के बारे में पहले हमें उसकी लाइनें पढ़ाई गई। उसके बाद फिर हमें प्रैक्टिकल करके पूरा बताया गया कि किस चीज़ से अगर बैटरी एरर आ रहा है तो कहाँ से क्या प्रॉब्लम हो सकती है। <clears throat> फिर कॉन्टैक्ट सर्विस आ रहा है उसके लिए क्या प्रॉब्लम है। मतलब जितनी भी आई सी की पैड लाइन होती है सारी लाइनें हमें पहले यहाँ पे पढ़ा करके फिर यहाँ पे ट्रैकिंग करना सिखाया गया। तो बाकी दूसरे इंस्टीट्यूट में क्या होता है, हाँ चार्जिंग एरर आ रहा है, ये कंपोनेंट उखाड़ के फेंक दो हो जाएगा, ऐसा ऐसा कर करके मतलब बहुत सारे उल्टे सीधे तरीके से सिखा देते हैं कि मतलब ये करो, उसके बाद अगर नहीं हुआ तो फिर उसके बाद क्या करोगे, इसके आगे तो कुछ होगा ना। तो हमें आखिरी तक जहाँ तक जो चार्जिंग के सेक्शन शुरू होता है वहाँ से जहाँ आखिरी ख़त्म होता है वहाँ तक हमें आज पूरी जानकारी दी गई। तो आज के बाद मतलब कुछ भी ऐसा प्रॉब्लम आ सकता है तो हम चार्जिंग का प्रॉब्लम आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। और ये काम सिर्फ एशिया टेलीकॉम में हो सकता है। और यहाँ पे अगर आप लोग आना चाहते हो तो बिंदास आ सकते हो। बहुत अच्छा यहाँ पे ट्रेनिंग दी जाती है, हर चीज़ के नॉलेज डीपली दिया जाता है, मतलब शुरू से लेकर के आखिरी तक। ऐसा नहीं कि मतलब आधे में छोड़ दे उसके बाद क्या करना नहीं करना कुछ समझ में नहीं आ रहा, ऐसा कुछ भी नहीं होता यहाँ पे। पूरी की मतलब जो चीज़ से शुरू से लेकर के आखिरी तक उसके बारे में जानकारी दी जाती है कि ये नहीं हुआ तो ये करना है, ये नहीं हुआ तो ये करना है, ऐसा करके पूरा हर एक फॉल्ट हमें बताया जाता है। तो अगर आप लोग आना चाहते हो तो आराम से आ सकते हो। और <clears throat> इस इंस्टीट्यूट में हमें एडमिशन देने के लिए thank you Dev sir, thank you M D sir, thank you S A telecom.
वो हमारे साथ है अट्ठाईस अक्टूबर की बैच। कौन कौन लाइव है? सब लाइव है? टाइम क्या हो रहा है? क्लास कब शुरू हुई थी?
सुबह
दस बजे। तो आपको चार्जिंग का नॉलेज देव सर के द्वारा कैसा मिला? मैं बोलता हूं कि चार्जिंग कनेक्टर से सी पी यू तक कौन कौन जा सकता है? वो सेंस हो, वो प्रोटोकॉल हो, या चार्जिंग का कौन कौन जा सकता है? सब जा सकते हैं। थ्योरिकली कि प्रैक्टिकली? प्रैक्टिकली। चार्जिंग की ऐसी कोई सी लाइन, ऐसा कोई सा कैपेसिटर या ऐसा कोई सा रजिस्टर जो हमने छोड़ा है, क्लियर है कॉन्सेप्ट? चलिए ठीक है, thank you very much.
नमस्ते इंडिया। तो ये वीडियो देख रहे हैं साउथ से, जे एंड के से, जो वीडियो देख रहे हैं बंगाल से या कहीं से भी, अगर आप पढ़ते हैं या आप रिपेयरिंग करना चाहते हैं या आप सीखना चाहते हैं तो आप जुड़िए एशिया टेलीकॉम से। सबसे पहले हमारे वीडियो देखिए हमारे चैनल पर जाके, या फेसबुक में जाके एशिया टेलीकॉम सर्च कीजिए और लाइव वीडियो देखिए हमारे डेली क्लासेस के, या एशिया टेलीकॉम के चैनल पर जाके आप उनके वीडियो देखिए। आप पहले, मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगा कि आप पहले दिन ही मुझे कॉल करके एडमिशन लीजिए, आप मुझे तीन महीने तक लगातार देखिए, क्योंकि दोस्तों आप जब तक मुझे तीन महीने चार महीने देखेंगे तभी आपको आपको मुझ पर ट्रस्ट आएगा और आप फिर बोलेंगे सर यही बंदा मुझे पढ़ा सकता है। और मैं बिलीव बिलीव मी, मैं आपको तीसरे दिन में लाइव पावर, चौथे दिन में लाइव सी पी यू, ये हमारे लिए बहुत छोटी बात है। और आपको जबरदस्त आई सी मॉडिफिकेशन के साथ हम सर्किट करवाएंगे, जबरदस्त डैट और नेटवर्क सेक्शन, और आपको पीसीबी पीसीबी का देखने का नजरिया चेंज करेंगे और और बेहतर क्वालिटी में आपको सॉफ्टवेयर और बेहतर क्वालिटी में आपको सॉफ्टवेयर का एडवांस आपको एमएमसी यूएफएस सीखने को मिलेगा सब कुछ। और उसके बाद सबसे मेन इंपॉर्टेंट बैकअप, जिसमें आपको हमारे बैकअप एप्लीकेशन से जुड़ने का मौका मिलेगा। और ये सारी चीजें एशिया टेलीकॉम के साथ पॉसिबल है। तो आज ही कॉल कीजिए एशिया टेलीकॉम को। Thank you very much.